कि लिए और चुकह सुबह से लेकर शाम तक वाहां रखखा गया तो यह आगले दिन जैसी आए उसके बाद इसने प्लानिंग कि एक तरह से बदला लेना एंसलिए इसने इसके दोस्त के साथ मिलके बागिरत में गजेंदर सिंग के साथ मिलके और यह प्लानिंग की कि रात को यहाईन को सब्बक सिकाने के लिए हम चोरी करेंगे पुशकर नेयाले परिसर में नगबजनी की वारदात करने वाले तीन अभ्युक्त गिरिफतार पुलिस अधिक्षक विकाष शर्मा के निर्देश पर आईपियस सुमित महरदा के नेतरत में गठित विशेश टीम ने किया खुलासा तीर्स नगरी पुशकर में चोरी का अजब गजब मामला सामना आया है नेयाले के आधिश से आहत हुए आरोपी ने ही नेयाले में चोरी की वारदात को अंजाम दे कर पुलिस को चुनोती डे डाली स्टेंडिंग वारेंट के दोरां दिन भर कोट में खड़ा रखने से नाराज आरोपी ने शराब पी कर अपने दोस्त के साथ मिलकर नेयाले में दिवार पर लगी LED स्क्रीन विशेश रूम में लगी LED डिस्प्ले स्क्रीन डायस पर लगा कंप्यूटर मोनिटर स्टेंडर रूम का कंप्यूटर मोनिटर वी सी रूम का कंप्यूटर मोनिटर और नाले की दीवार पर लगा कंप्यूटर मोनिटर चुरा लिया दो दिन पूर भी नाले ने आरोपी को जेल बेजा था आरोपी ने पूर में किसी मामले में सरेंडर किया था चोरों ने नयाले से किया LCD प्रिंटर सहीद टीवी पर हास्ताफ कर दिया IPA सुमीत महरदा ने बताए कि पुलिस ने ततपरता दिखाते हो मातर साथ गंटे में ही आरोपी को गिरिफ्तार करने में कामयभी हासिल कर ली साइबर सहल और आंकलन सुचनाओं के आजार पर पुलिस ने तीनों आरोपियों को गिरिफ्तार कर लिया साथ ही चोरी का माल खरीदने वाले को भी पुलिस ने गिरिफ्तार किया है आईपे सुमीत महरदा के नितरत में पुलिस ने आरोपियों की धर पकड़ कर की उन्होंने बताए कि रविवार को पुष्कर नाहले में चोरी की गटना को अंजाम दिया गया था आईपेस सुमित महरदा ने बताये कि पकड़ेगा आरोपियों में सोईजना की धानी थावला निवासी भागिरत सिंग और्फ राजेश, गुढ़ा जग मालोता हाल सरद टहला निवासी गजेंदर सिंग और्फ गजराज वे पुलिस थाना थावला नागोर निवासी पुख राज खटीक शामिल है आरोपियों को गिर्फतार करने वाली टीम में पुशकर्थाना प्रभारी महावीर प्रशाशर्मा, पुशकर्थाने के हैड कॉंस्टेबर श्योजी राम, छीतर मल, देवकरण, मनोहर चंद, हैड कॉंस्टेबर सहीत, साइबर, डीस्टी टीम के बार डेक्स्टॉप और बड़े LCD स्क्रीन दो LCD और प्रिंटर चोरी हुए है तो उस बेसिस पे फिर हमने दो तीन तीमें गठित करके उनको अलग-अलग कामों पे लगाया जितने भी टेक्निकल और human intelligence के सोर्सेज यूज कर सकते थे वो किये और लगबग 2-3 दिन के अंदर इसको खोल दिया है तो इसकी घटना में ये निकल के आया है कि भागिरात सिंग जो अभियोक्त है इसकी 17 तारिक को एक standing order था तो वो उसके लिए इसको गुलाय गया था और क्योंकि इसको सुबह से लेके शाम तक वहां रखा गया तो ये एक तरह से नाराज होके या गुस् इनको सबख सिकाने के लिए हम चोरी करेंगे और इसी वेसिस पे इनोंने फिर क्योंकि सेटरड़े संडे था दो दिन इस थारिक को इन्होंने चोरी किया और उसके बाद पर ये अपना सामान इनोंने अपने घर पर लगा दिया और इनको लगा जो काम का नहीं है या जो कम इन्होंने फिर जाके कबाडी में बेहती है इनगे फिर की करेंडारा है जब टीमों से अनालिसिस करेंगे थे इस पर तीन लोगों को ग्रफतार किया भी बागिरत सिंग गजेंदर सिंग और पुखराज आज़ेंगे हैं और तीसरा भी थावला तो तीनों नागवर दी लेके हैं। यह पहले कौन चैना रोप में था? जिए बागरत कॉन वारेंटी मैं इसको डेट पे बुलाना था जो और बारबार डेट पे नहीं आता है तो कोट उसमें फिस संदिंग और इंटिस्यू वर्यों